सीरियल आईना में फ़ोन करती है सुनैना माँ को कि तुम अपना ख्याल रखना और अजीब बातें करती हैं तो माँ नमन को बता देती है और नमन कहता है, यहाँ तो सुनैना नहीं है, मैं जा रहा हूँ ढूँढने। फिर उसे चिट्ठी मिल जाती है जिसमें लिखा था कि मैं तुम्हें छोड़कर जा रही हूँ, अगले जन्म में मिलूँगी और नमन परेशान हो जाता है, माँ बेहोश हो जाती है और फिर सुनैना वहाँ से चली जाती है। फिर दो साल बाद की स्टोरी बताई जाती है और तभी एक लड़की स्कूटी पर बैठकर सामने से आती है और वह बिल्कुल सुनैना जैसी है और एक लड़का कार में आता है और उसे परेशान करता है। सुनैना कहती है, जिसका नाम सिमरन है, कि रुको मैं तुम्हें बताती हूँ, अभी परेशान कर रहे हो मुझे और मुझे तुम्हारी इस नहीं बैठना है जीप में, इस जीप में तो मेरी जूती भी नहीं बैठेगी और उसे मज़ा चखाकर वहाँ से अपनी सहेली के साथ चली जाती है। फिर यहाँ पर माँ जो है वह बिल्कुल शांत हो गई है, चुपचाप है, कुछ नहीं बोलती, एक शब्द भी नहीं कहती और कोई जवाब नहीं देती किसी की बातों का, उसे सदमा लगा है। इधर पर जब पहुँचती है सिमरन कॉलेज तो फिर से वही लड़का दिख जाता है और इधर नमन के पास आती है। माँ कहती है, तुम पंकजा से शादी कर लो क्योंकि अब तुम इतने दिन हो गए, क्या करोगे? तो नमन कहता है, नहीं, जब तक मेरी सुनैना नहीं मिल जाती मैं कुछ नहीं करूँगा और आपकी बात कभी नहीं मानूँगा। इधर पर सुनैना को किडनैप करके ले आता है जो सिमरन है वह लड़का और उसे कहता है कि तूने अगर आसानी से मेरी बात नहीं मानी तो मैं ज़बरदस्ती तुझसे शादी करूँगा और उसे किडनैप करके रख लेता है। उसके पास फ़ोन धोखे से छूट जाता है, वह अपनी सहेली को फ़ोन करती है और फिर बुला लेती है उसे अपने पास जहाँ वह किडनैप करके लाया होता है और वह बाहर निकल कर चली जाती है, बच जाती है उन गुंडों से। और जब वह घर में पंकजा होती है और तैयार हो रही होती है, कहती है, देखो मैं कितनी सुंदर लग रही हूँ सिव्या से। तो सिव्या कहती है कि पत्नी तो केवल सुनैना थी और वही रहेगी, वह ज़रूर वापस आएगी। दोनों का झगड़ा होने लगता है। इधर पर परेशान हो जाता है नमन और नमन को सामने से वह सिमरन आती हुई दिखती है। वह कहता है कि तुम सुनैना हो और उसे गले से लगा लेता है। तो कहती है कि कितना चिपक रहे हो, लड़के बुरे होते हैं।